इसरेल और इरान के बीच दनाओ अभी भी चरम पर हैं इसरेल ने अब तक इरानी हमले का जवाब नहीं दिया है ऐसी आशंका जताई जारिये की पांच नमंबर से पहले इसरेल किसी भी वक्त इरान पर बड़ा पलटवार कर सकता है इस बीच इरान ने चीन और रूस से अपनी करीबियां बढ़ानी शुरू कर दी है रूस खुले आम इरान का साथ देने के लिए उतर चुका है अब रूस और इरान की नौ सेना ने हिंद महासागर में नौ सैन अभ्यास शुरू कर दिया है इरानी मीडिया ने बताया कि हिंद मासागर में आयोजित IMEX 2024 नौसैनिक अभ्यास में रूस, इरान और ओमान की नौसैना हिस्सा ले रही है यह अभ्यास 19 अक्टूबर से शुरू हो रहा है नौदेश भी इस अभ्यास में शामिल होंगे जिसमें सौधी अरब, कतर, भारत, पाकिस्तान, बांगलादेश और थाइलिन शामिल है इससे पहले मार्च महिने में रूस, चीन और इरान ने संयुक्त नौसैनिक अभ्यास में हिस्सा लिया था इरानी नूस के मुताबिक इस अभ्यास का मकसद इलाके में सामोहिक सुरक्षा को बढ़ावा देना है इसके लावा बहु पक्षिय सहयोग का विस्तार करना, शान्ती, मित्रतरा और समुंद्री सुरक्षा शामिल है अभ्यास में शामिल देश, अंतराश्ट्री, समुंद्री वेपार, सुरक्षा, समुंद्री मारगों की रक्षा, राहत और बचाओ कामों पर सुचनाओ के अदान प्रदान करने की रणनीती का अभ्यास करेंगे या अभ्यास ऐसे वक्त पर हो रहा है जब मिडल इस्ट में तनाओ अपने चरम पर पहुँच गया है इरान खुद इसराइल पर अब तक दो बार बड़े हवाई हमले कर चुका है अमेरिका और इसराइल की दोस्ती के चलते इरान ने रूस और चीन के साथ सैन सहयोग बढ़ाना शुरू कर दिया है इसी महीने रूसी राष्टपती पुतीन और इनानी राष्टपती मसूद पेजशकियान ने मुलाकात की थी पुदीन ने इसराइल को चतामनी देती हुए कहा था कि इरान पर हमला मत कर देना वही इरान की प्रॉक्सी गूटों के कई सिर्ष नेताओं को इसराइल ने मौत की नीन सुला दी है इसे चरम पंथी गूटों में खासा रोश है लड़ाकों ने अपने हमलों को तेज कर दिया है बिते दिन लेबनान से आये तीन ड्रोन ने इसराइली पीम आवास पर हमले की कोशिश की दावाए कि इसराइली पीम पर हमले का असफल प्रयास हुआ इसरैली परो की माने तो दो ड्रोनों को हवा महीं मार गिराये गया जबकि तीसरा ड्रोन इसरैल की ऐर डिफेंस सिस्टम को चक्मा देने में काम्याब रहा इससे इसरैल में हल्चल बढ़ गई बताया गया कि इसरैली पीयम को कोई नुकसान नहीं पहुचा है इरान का हिंद महासागर में या नौसानिक अभ्यास इलाके में बढ़ हुए तनाओ के साथ हो रहा है गाजा और लिबनान में इसराइल युद लड़ रहा है इससे इलाके में तनाओ है वैसमंदर भी इस तनाओ से अच्छूता नहीं है यमन के इरान समर्तित हूती विद्रियों ने लाल सागर में इसराइल, अमेरिका, ब्रिटेन के जहाजों पर लागातार हमले किये हैं इसके चलते इन देशों के जहाज इस इलाके से नहीं गुजर पा रहे है इरान के संयुक्त नौसानिक अभ्यास के प्रबक्ता ने बड़ा संकेत दिया है रियर एड्मिरल मुस्तफा तेजेदीनी कहा कि संयुक्त IONS IMEX 1224 नौसानिक अभ्यास में भाग लेने वाले बलोकियों विससक्दा ट्रांसपर करने के लिए बैठाउक होगी संयुक्त नौसानिक अभ्यास में भाग लेने वाली इकाईया अलग-अलग हाला जैसे फायर कंट्रोल सर्च और रेस्क्यू ओपरेशन के सासा तेल रिसाओ रोकने और उसकी सफाई के तरीकों को बताया जाएगा हिंद महासागर नौसानिक बैठ के साल 2008 में भारती नौसेना की पहल पर शुरूख हुई थी जिसका मकसद गैर परंप्रगत और संगर्ठित सुरक्षा चुनोतियों से निपटने के लिए समंद्री सहयोग को बढ़ाना था इरान की नौसेना भारती नौसेना के साथ मिलकर दो सुरक्षा समीतियों और एक मानवी प्रतिक्रिया समीति की प्रभारी है IMEX 2024 नौसेनिक अभ्यास एक साथ सुरक्षत हिंद महासागर के लिए एक आदर्ष वाक के तहत आयूजित किया जाता है यह शांती, मित्रतता, सहनुभूती और सामुहिक भागिदारी का संदेश देता है